नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूटोब चैनल योजना ओनलाइन फोर यू पर दोस्तो एक बार फिर आपके सामने एक महत्पून जानकर लेकर हाजिर हो चुके हैं अगर आप भी आगनवाड़ी की अंतरगत कारिय करते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को आप जरूर वोच करेगा क्योंकि मुख्यमंत्री द्वारा आठ बड़ी गोशनाएं की गई है जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पर जानकरी देने जा रहा हूँ दोस्तो एक एक गोशना के बारे में मैं आपको बताऊँगा कि किसके लिए क्या गोशना की गई है साती मैं आपको यहाँ पर थोड़ा हींट देना चाहूँगा जैसी कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मांदे में बढ़ोतरी एक साल में दोलांक रूपे और एक एक मोबाइल आपको यहाँ पर दिया जाएगा ऐसी दोस्तो बहुत बड़ी आठ गोशनाई हैं जिसके बारे में मैं आपको विस्तार पूरोग बताऊँगा और यह लाब आपको जन्वरी 2022 में फर्ष्ट हपते में यंके पहले ही वीक में आपको यहाँ पर यह लाब दिया जाएगा तो जोस्तो अगर आप भी आगनवाडी के अंतरकत कारे करते हैं आगनवाडी कर्मी हैं मांदे पर कारे करते हैं तो इस वीडियो को आप सुरू से लेकर लाश्ट तक जरूर देखेगा चले उस्तो वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप से निवदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ज्याद स जोसे कि मैंने आपको बता है कि 8 गोषना यहां पर हुई है और 8 की 8 गोषना में आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों मुख्या मंत्री ने 31 दिसंबर 2021 से आगनवाड़ी वरकर के रिटायरमेंट पर 1 लांख रुपे और सहिकाओ को 50,000 रुपे एक मुस्त रासित देने की ग यहां पर बड़ा लाव मिलने जा रहा है जो रिटायर वरकर हैं आगनवाड़ी वरकर उनको 1 लांख रुपे दे जाएगे और जो आगनवाड़ी सहिका होंगी उनको 50,000 रुपे एक मुस्त रासि दे जाएगी वहीं दोस्तों गोषना नंबर 2 दोस्तों सरकार ने इसके सा साथ आगनवाड़ी करेकरताओं के लिए मासिक वेतन में भी वरुद्धी करने का एलान क्या है यहन दोस्तों जितनी भी आगनवाड़ी करेकरताओं हैं उनके मानदे में वरुद्धी की जाएगी दोस्तों गोषना नंबर 3 सरकारी आदेश के अनुसार दो साल में बकाया रासी के साथ साथ सभी आगनवाड़ी करेकरताओं को कोविड-19 के दोरान फ्रेंट लाइन वर्करों के रूप में काम करने के लिए एक हजार रूपे का प्रोसाहन दिया जाएगा यानिक दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं दो साल के बकाया जो रुका हुआ है और कोविड-19 के चलते यहाँ पर जो फ्रेंट लाइन वर्करों के रूप में कारेकरते हैं कारेकर रहे हैं उनको एक हजार रूपे क्रोसाहन रासी भी दे जाएगी वहीं दोस्तों घोषना नंबर 4 आगनवाडिकर करता हो और सहिकाओ के मांदे में सितंबर 2020 से 400 रूपे और सितंबर 2021 से यानिके सितंबर 2021 से 450 रूपे की बढ़ोत्री की जाएगी यानिके दोस्तों मैं आपको दादू यहाँ पर 2020 में 400 रूपे की बढ़ोत्री की गई थी वहीं अब दोस्तों जो भी सितंबर में कारेकर रहे हैं उनको भी आगे सितंबर महा का बढ़कर सेलरी जो मांदे है वहे आगे दिया जाएगा यानिके दोस्तों सितंबर महा की जो भी आपकी सैलरी होगी वहे आपको 450 रूपे बढ़ा कर दे जाएगी और जितना भी आपका बगाया रुका हुआ है वहे भी आपको जन्वरी 2022 के पहले हपते में ही मिल जाएगा फिर दोस्तों यहाँ पर गोशना नंबर पांच सभी आगनवाडी कारेकरताओं को सरकार की तरफ से मोबाइल फोन देने की गोशना भी की गई है यानि दोस्तों आगनवाडी वर्कुरों को सरकार की तरफ से एक-एक फोन भी दिया जाएगा अगर आप अंगनवाडी की अंतरगत कारे करते हैं तो आप जानते ही होगे कि आपको कई सारी जो फाइले हैं वह सात रखनी होती है लेकिन अब वह आपका जो जंजर था फाइले का बोज उठाना वह अब आपको वह करना नहीं पड़ेगा इनके फाइले नहीं उठानी पड़ेगी, चर-चरव 5 फाइले जो होती थी आपको साथ रखनी होती थी, तो वह सभी जो प्रशानी थी आपकी वह समाप्त कर दी गई है, केवल और केवल बस आपको एक मोबाइल रखना है, और आपके मोबाइल में ही संपूर्ण डाटा आप को दिया जाएगा और दोस्तों आपको सिधा ओपिशिल वेबसाइट से जोड़ा जाएगा जिससे कि दोस्तों आपको फाइल उठानी नहीं होगी और आप अपने मोबाइल फोन से ही संपूर्ण कारिया कर सेगी तो यहाँ पर जो पांच भी घोसना है वे है मोबाइल फोन की है सभी आगनवाडी करकरताओं को एक-एक मोबाइल फोन दिया जाएगा साथ रहे दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि अगर मोबाइल फोन में कोई दिक्कत हो जाती है फोन खू जाता है तो उसके जुम्यवार आप ही होगे साथी यहाँ पर आगनवाडी करकरताओं को अगर रिटार्मेंट हो रही है तो उनको यह फोन जमा करना होगा ठीक दोस्तों तो चलते हैं नैस्ट गोशना की ओर तो यहाँ पर जो नैस्ट गोशना है वह है गोशना नंबर छे हैं अगनवाडी वरकरों को आईश्मान भारत योजना का लाब दिया जाएगा यहाँ द सरकार बना जाता है तो इसमें पांच लांग रूपे का स्वस्य वीमा होता है एक साल में आपको पांच लांग रूपे बीमारी के लिए मिलते हैं अगर साल में आपको कोई भी बीमारी हो जाती है तो पांच लांग रूपे का जो भी खर्चा होगा वह सरकार दोबरा उठ की दिर्गटना होने पर डो लांख रूपे की साहिता भी दे जाएगी यहां कि अगर आगनवाड़ी वर्क्रों की डुरवा उलार्वालों को sta 就 कोई हाथ तूट जाता है यानिके शरीर का कोई भी अंग पूर्ण रूप से डैमिज हो जाता है तो उनको एक लांग रूपे का लाव दिया जाएगा जिससे कि वे अपना उपचार करा सके और जो भी साहिता है वह दोस्तों उनको दी जाएगी चलते हैं नैस्ट गोशने की और तो गोशना नंबर यहां पर साथ तो गोशना नंबर साथ में क्या बताया गया है क्या गोशना की गई है वह आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर बताया गया है कि मुख्यमंत्री ने कहा है कि आंगनवाडी केंद्रो से किसी भी आंगनवाडी वर्क करे करता एव हटाय नहीं जाएगा और दोस्तों यहां पर बताया गया है कि जो आंगनवाड़ी कारे करता है वे हलागातार जैसे की सरकार में सरकार करमचारी होते हैं और अपने समय अवदी के नुसार उनको रिटार किया जाता है तो इसी परकार से अब आंगनवाड़ी कारे करताओं को आंगनवाडी सहकाओं को भी इसी प्रकार से रिटाइप किया जाएगा ना कि आपको बीच में हटाया जाएगा। वहीं दोस्तों काफी लंबे समय से धर्ना पर्दसन चल रहा था आंगनवाडी मांदे को लेकर प्रमानेंट को लेकर और प्रमोशन को लेकर तो मैं आपको बदा चाहूंगा कि सरकार दुवारा मांदे में बढ़ोतरी कर दी गई है। दोस्तों जो सुपरवाजरों के लिए भी एक बड़ी ख़बर हैं जो मैं आपको इहाँ पर बताओंगा। लेकिन उससे पहले आपको बढाँ चाहूँगा कि काफी जो कमेंट आ रहे थे आंगनवाडी सुपरवाजर को लेकर कि सुपरवाजर की भरती कब कराई जाएगी तो मैं आपको बढाँ चाहता हूँ कि मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि आगनवाडी आने जा रही है इसमें आपकी जो योगेता होगी वह गर्जिवेशन होगी अगर आपकी गर्जिवेशन है तो आप आसानी से सुपरवाजर के लिए नई भरती के लिए आवजन कर सकते हैं तो इसमें आपको एकजाम भी देना होगा इंट्रिवू भी देना होगा यहने कि आ प्रकार से लिए जाएगा और याइगी आपके आपको पूछा को जा सकता है है वह संपुर्ण जानकर यापको वीडियो में प्रोपर टरीके से दे जाएगी जो और पितूकर यह जो आठव बर्णा है वह क्या है वह मैं आपको बता देता हूं दोस्तों वी—ब लाइक दें तो वीडियो को लाइक कर देजिए। अब यहां पर धियान से देखीगा यहां पर बता गया है कि आदे तो आदेश के अनुसार आंगनवाडी वर्कर को लिखित प्रिक्षा के माध्यम से सुपरवाजर के पद पर पदोनत करने की भी योजना बनेगी यनिके जो आंगनवाडी वर्कर हैं पहल से कारिय कर रही हैं उनकी एक लिखित प्रिक्षा ली जाएगी यनिके प्रमोशन कित लेते हैं हैं यहांपर आप देख सकते हैं यहांपर पुरी पूरी जो फाइल वह है दे गई है आंगनवर्कर को सरकार ने 9 वर्ष इसर숙 पार द्वारा यहां पर तोफा दिया गया है और मुख्या मंत्री ने क्या क्या गोशने की गई है एक बार फिर आपको यहां पर बदान चाहेंगे दोस्तों वरकरों को रिटायर पर मिलेंगे एक लाग रुपे और हेल्पर को 50,000 रुपे 31 दिसंबर 2021 को रिटायर होने वाले क को मिलेंगे इसका लाव अंगनवाडी वरकर वे हेल्पर को नहीं हटाया जाएगा वरकर के मांदे में सितंबर 2020 से 400 रुपे और सितंबर 2021 से 450 रुपे की बढ़ोतरी साथी दोस्तों मांदे में वर्ष 2019 वे 2021 दो साल का एरियर दिया जाएगा यहनके जो भात्ता रुपा होगा है आपका जो भी साथी रुपी हुई है वे आपको मिल जाएगा साथी हाप रागे दी गई है कि सभी आंगनवाडी वरकर को दिया रुपे प्रोसान राशी दे जाएगी साथी दोस्तों आगे जानकारी दी गई है कि आंगनवाडी वरकर को आईश्मान भारत योजना का लाभिज दिया जाएगा जैसे कि पांच लांग रुपे एक साल में दे आते हैं यादिके आपकी बिमारी के लिए दे आते हैं कोविड-19 के दोरान फ्रेंट-Line वरकर लिये एक हजार रुपे का प्रोसान राशी दियाएगी जोंको 202 सब्सक्राइब को लिखित प्रिक्षा के मात्यम से सुपरवाजर के पदपर प्रोनित के लिए उन्हें दोस्तों एक्जाम देदा होगा और सुपरवाजर बन सकेगे सब्सक्राइब की आगणवाड राज्य की है तो मैं आपको वह भी जानकारी है यह केवल और केवल हरियाना राज्य की है मुख्यमंतरी जी है अगर आप किसी अधर्रा राजे से हैं दोस्तो उत्रप्रदेश पंजाब भिहार राजिस्टान जिस तक वीड़ो को और पहली बार आये हैं तो चैनल को जुरूबसक्टर ढाहरी तो दोस्तो हम अपनी तरफ से कोई भी जानकारी आपको नहीं देते हैं तो कोई भी निगेटिव कमेंट ना करें आपसे निविदन है हाज जोड़कर कि दोस्तो हमारा मकसद की वाद और की वाद आप तक जानकारी पहुचाना है जो भी सरकार दुवारा गोशना की जाती है और अब ही राज्य सरकार दुवारा केंसरकार दुवारा अपडेट आता है उसी के जरी हम आप तक जानकारी पहुचा पाते हैं दोस्तों को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूरू सब्सक्राइब करेगा आने वादी जो घोस्त नहीं होंगी वह भी आपको सही समय पर मिलती रहेंगी आप चाते हैं हमसे जात और मिलते हैं पना इस्टूडिया में दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद जय भारत